आदने प्रधानमंत्री जी ने निरंतर अपने मार्क दर्सन से आगे वढ़ाया है। आज भारत पुरी दुनिया के लिए एक रोल मोडल बना है। पुरी दुनिया के अंदर भारत के इस अभियान को और आदने प्रधानमंत्री जी इसके अभियान को हर मंच पर सराहना मिली है। और इस महामारी के खिलाब चौधी बार देश को संबोधित देश की जंता से सीधे संबध अस्थापित किया है अपने संबोधन के अदर्न प्रदान मंत्री ची ने और हम सब आभारी हैं कि आज करोना संकड से उभरने के लिए देश के गरीब के लिए किसान के लिए मजदूर के लिए सोक्सुम लगु मध्यम उद्यम के लिए और प्रवासी सर्मिकों के लिए फेरी नीती से आच्छादित होने वाले थेला, खुमचा, रेड़ी, पटरी, ब्योसाई या अन्या रोज कमाने वाले उन सभी लोगों के लिए एक बहुत बड़े आर्थिक पैकेज की घोशना की है बीस लाग करोड रुपे के इस आर्थिक पैकेज के लिए मैं आधने प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से अविनंदन करता हूं, उत्तर प्रदेश की तेईस करोड जनता की ओर से उनके प्रति आभार वेक्त करता हूं मुझे विश्वास है कि इस बड़े आर्थिक पैकेज के माध्यम से न केवल उत्तर प्रदेश का MSME सेक्टर जिसे हमने आधने प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में वन डिस्टिक वन प्रोड़क्ट के माध्यम से एक नई उचाईयां प्रदान करने का प्रियास किया करोणा संकट के कारण उनके सामने कुछ विसम इस्तितियां आई थी ये आर्थिक पैकेज उन्हें एक बार फिर से आगे बढ़ने के लिए एक नया संबल होगा इसमें कारेरत हमारे लगभग 45 लाग से अधिक जिसमें कामकार हैं सर्मिक हैं जो सिल्पकार हैं उन सब को भी एक नई जान मिलेगी साथ साथ उत्तर प्रदेश में 20 लाग के आसपास प्रवासी सर्मिक आने वाले हैं 10 लाग अब तक आ चुके हैं और आगामी 10 दिन के दोरान मेरा उन्मान है कि 10 लाग के आसपास और आएंगे यानि 20 लाग से अधिक जो प्रवासी कामकार और सर्मिक आएंगे इन सब को ये कल्यान के लिए भी एक नई तिसा हमें प्राप्त होगी प्रदेश में पहले से ही बहुत बड़ी मात्रा में ठेला है, खुमचा है, रेडी है, पटरी ब्यावसाई है और अन्य फेरी नीती से आच्छादित होने वाले बहुत बड़ी मात्रा में वे लोग हैं जो डेली अपना कमाते हैं, खाते हैं ऐसे लगभग 15 लाग की संख्या में हमारे इस प्रकार के परिवार और उस प्रकार के कारे करने वाले लोग यहां पर पहले से मौजूद हैं जिने हम लोगों ने पहले ही करोना संकट आने के ततकाल बात भरण पोशन की विवस्ता की थी, उन सब को भी एक नया संबल इससे प्राप्त होगा मैं आदने प्रधान मंत्री जी को देश की ग्रामिन अर्थ विवस्ता को देश के सूक्षम लगू मद्यम उद्यम को देश के आर्थिक स्वाबलंबन के आधार इस सेक्टर को एक नई जान फूकने के लिए जो इस बहुत बड़े आर्थिक पैकेज की घोशना की है इस के लिए मैं अदने प्रधान मंत्री जी का एक बार फिर से अविनंदन करता हूं उत्तर प्रदेश की जनता की ओर से उनकी प्रति आभार विक्त करता हूं और मुझे विश्वास है क्योंकि मार्क दर्शन में हम करोना पर विजय प्राप्त करेंगे और प्रतेख नाकरी को न केवल करोना से सुरक्षित करेंगे अपितो आर्थिक स्वावलंबन की और अग्रसर करने में भी इस प्रकार का आर्थिक पैगेश हम सब के लिए एक बहुत बड़ा संबल का कारे करेगा मैं फिर से आधने प्रधानमंत्री जी का हिरदे से अविनंदन करता हूं आभार विक्त करता हूं धन्यवाद